स्टार्स के करियर, उनकी मार्केट वैल्यू और उनकी ब्रांड वैल्यू में उनकी टीम का बहुत बड़ा हाथ होता है। जिस तरह की खबरें उस स्टार की टीम की तरफ से आती है उसको लेकर ही उस स्टार की ब्रांड वैल्यू में काफी उछाल आता है और उसकी प्रोफाइल बढ़ती है। ऐसे में Kartik Aaryan को लेकर पहले भी खबर आ चुकी है कि किस तरह से उनकी टीम ने फेक खबरें फैलाकर Kartik Aaryan को सबके सामने बड़ा बनाने की कोशिश की। एक्चुअली ये खबर तब की है जब Kartik Aaryan ने गुड न्यूज फिल्म के लिए, जिसमें बाद में अक्षय कुमार और दिलजीत दोसांझ ने काम किया, उस फिल्म के लिए सिर्फ Karan Johar से मुलाकात की थी और मीटिंग की थी। कुछ भी उस मीटिंग में फाइनलाइज नहीं हुआ था, लेकिन उससे पहले ही Kartik Aaryan की जो ओवर एक्साइटेड पीआर टीम थी उन्होंने सब तरफ यह खबर दे दी कि Kartik Aaryan Karan Johar की अगली फिल्म में मेन लीड हीरो का काम कर रहे हैं, जबकि Kartik Aaryan को दिलजीत दोसांझ वाला पार्ट ऑफर हुआ था। इसके अलावा अक्षय कुमार ऑलरेडी इस फिल्म के लिए फाइनलाइज हो चुके थे, लेकिन फिर भी अक्षय ने अनाउंस नहीं किया, Karan Johar ने अनाउंस नहीं किया, Kartik Aaryan की टीम ने पहले ही उछलकर इस खबर को अनाउंस कर दिया। और अब एक बार फिर से Kartik Aaryan की टीम ने यही हरकत की है। पिछले कुछ दिनों से Kartik Aaryan को लेकर कई तरह की खबरें आ रही है और जाहिर सी बात है उनका बस भी बना हुआ है, कारण उनकी लंबोर्गिनी और हाल ही में जो उन्होंने फ्लैट खरीदा उसको लेकर। लेकिन एक खबर यह भी आ रही है कि Kartik Aaryan जो कि Karan Johar के साथ दोस्ताना 2 में काम कर रहे हैं, उन्होंने करण के साथ एक और फिल्म की डील साइन कर ली है। ये फिल्म एक क्रिकेट पर बेस्ड है और इस फिल्म में Kartik Aaryan को डायरेक्ट करेंगे गुंजन सक्सेना के डायरेक्टर शरद शर्मा और फिल्म में लीड एक्ट्रेस का काम करेगी तृप्ति डिमरी। ये खबर 2 दिन पहले पूरे मीडिया में थी, लेकिन इस खबर का तब तमाशा बन गया जब खुद Karan Johar ने इस बात को सिरे से नकार दिया, जिससे ये सामने आ गया कि Kartik Aaryan की पीआर टीम उनको इंडस्ट्री में बड़ा बताने के लिए बहुत सारी फेक खबरें फैलाती है, जिसमें से एक ये खबर भी है। Karan Johar ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि शरद शर्मा की धर्मा प्रोडक्शंस के साथ जो फिल्म आ रही है उसके लिए कास्टिंग में अभी किसी को भी फाइनल नहीं किया गया है। अभी सिर्फ और सिर्फ फिल्म का स्क्रीन प्ले तैयार हुआ है। इंतजार कीजिए ऑफिशियल अनाउंसमेंट के लिए, इन स्पेक्यूलेशन से बचिए। तो Karan Johar ने क्लियर कर दिया कि Kartik Aaryan उनकी अगली फिल्म में नहीं है या कौन है ये भी उन्होंने नहीं बताया, अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। तो फिर ये खबरें आ कहां से रही है? क्या Kartik Aaryan की टीम उनको इंडस्ट्री में बड़ा बताने के लिए इस तरह की फेक खबरें मीडिया तक भेज रहा है, जो कि बहुत गलत बात है। कहा जाता है कि varun dhawan का करियर भी उन्हीं की पीआर टीम ने खत्म किया। varun dhawan जो एक टाइम पर अच्छा कर रहे थे, उन्हें पसंद किया जा रहा था, लेकिन धीरे-धीरे उनका करियर डिक्लाइन मोड पर है। इसके पीछे बहुत बड़ा हाथ कहा जाता है कि उनकी पीआर टीम का है, जो कि इंडस्ट्री में हर किसी से पंगे लेती है, सबसे तू तड़ाक से बात करती है। इसके अलावा varun dhawan भी अक्सर लोगों से उलझते नजर आते हैं। यही कारण है कि इनका जो बाहर के माहौल में जो बर्ताव रहा है उस कारण इन्होंने बहुत कुछ अपनी ब्रांड वैल्यू को डिस्ट्रॉय किया है और इस कारण कई बड़े प्रोजेक्ट्स इनके हाथ से भी गए हैं और कहीं ना कहीं इन पर रूड बिहेवियर का टैग लगता जा रहा है। वहीं कार्तिक की टीम पर झूठी खबरें फैलाने का इल्जाम लगता जा रहा है। कार्तिक की टीम की इसी ओवर एक्साइटमेंट के कारण पहले उनसे गुड न्यूज फिल्म गई थी और अब शायद करण की ये फिल्म भी।